आज हम आपको ऐसे व्यक्ति के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने पूरी रामचरितमानस को ऑयल पेंट से लिख डाला है। राजस्थान के जयपुर के सांगनेर निवासी शरद माथुर ने ऑयल पेंट और ब्रश से पूरी रामचरितमानस को लिख दिया है। इसके लिए उन्हें करीब साढ़े छह साल लगे। ये रामचरितमानस ए थ्री आकार की एक किताब में लिखी हुई है और इस रामचरितमानस का वजन डेढ़ सौ किलो है और इसमें जो अक्षर लिखे गए हैं उनका आकार एक से सवा इंच तक का है। रामचरितमानस लिखने वाले शरद 45 वर्ष के हैं और वो सुंदरकांड का पाठ करने के साथ ही बच्चों को संगीत सिखाते हैं और इसी से मिलने वाली जो राशि होती है उसी से उनका भरण पोषण होता है। कुछ आमदनी मकान के किराए से भी उन्हें हो जाती है। शरद ने बताया कि रामचरितमानस को तैयार करने में उन्हें पाँच लाख रुपए लगे हैं और इसमें किसी ने भी उनकी कोई मदद नहीं की है, इसलिए उन्हें इस काम को पूरा करने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा। लेकिन उनका कहना है कि भगवान की ऐसी कृपा रही कि वो इस काम में सफल हो गए। शरद ने बताया कि जब भी सुंदरकांड का पाठ करते थे तो ऐसा लगता था कि अक्षर कुछ बड़े होने चाहिए ताकि कमजोर नजर वाले भी इसे आसानी से पढ़ सकें। दिमाग में ये बातें आने के बाद शरद ने पहले सुंदरकांड लिखना शुरू किया। सुंदरकांड पूरा होने के बाद रामचरितमानस के सभी कांड ऑयल पेंट से उन्होंने लिख दिए। इसे लिखने में शरद ने लाल ऑयल पेंट का उपयोग किया है और इसके अक्षर एक से सवा इंच के हैं। उन्होंने बताया कि एक पेज को लिखने में तीन से चार घंटे लगे। इस काम में उनकी मदद उनके परिवारजनों ने भी की है, जिसमें उनकी मां, पत्नी और दोनों बच्चे शुभम और साहिल शामिल हैं। शरद ने बताया था कि वो लिख शरद ने बताया कि वो लिखते थे और बाकी सभी इसमें बॉर्डर और डिजाइन बनाने का काम करते थे। शरद ने यह भी बताया कि बड़ी होने की वजह से इसमें जिल्द कराना मुश्किल था। इसकी जिल्द साजी मुबारक भाई ने की है और इसे जिल्द कराने के लिए लकड़ी की पतली प्लाई और 170 मीटर कपड़ा लगा है, जिस पर भगवान राम का पूरा चित्र और डिजाइन छपवाई गई है। कोई इसे जिल्द करने के लिए तैयार नहीं था क्योंकि ये काफी बड़ी है। इसके बाद सांगनेर के मुबारक अली ने इस बात के लिए हाँ किया और इसकी जिल्द साजी की। तो देखा आपने, अगर व्यक्ति सोच ले तो वो कुछ भी कर सकता है, जैसा कि शरद ने कर दिखाया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.